देखो और गवाह बनो, ऐसा श्री रमण महर्षि बताते हैं। आत्मा सदैव साक्षी है, लेकिन स्वयं के रूप में बने रहना ही सर्वोत्तम है। किसी की साधना में बाधा के रूप में जो भी विचार उत्पन्न होते हैं, मन को उनकी दिशा में ले जाने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए, बल्कि अपने आप में आराम करने के लिए बनाया जाना चाहिए, जो कि आत्मा है। व्यक्ति को जो कुछ भी घटित होता है उसका साक्षी बने रहना चाहिए और यह दृष्टिकोण अपनाना चाहिए कि जो अजीब चीज़ें होती हैं उन्हें होने दो, आओ देखते हैं। यह हर किसी का अभ्यास होना चाहिए। दूसरे शब्दों में, किसी को दिखावे से अपनी पहचान नहीं बनानी चाहिए। व्यक्ति को कभी भी अपने आप का त्याग नहीं करना चाहिए। यह मन मनोनशा के विनाश का उचित साधन है, जो शरीर को स्वयं के रूप में देखने की प्रकृति का है और जो उपरोक्त सभी बाधाओं का कारण है। अहंकार को नष्ट करने के लिए बताया श्री रमण महर्षि ने। परमात्मा के साथ तादात्म्य ही अहंकार के नाश का दूसरा नाम है। अहंकार कभी स्वयं को मारने के लिए सहमत नहीं होता। यह प्रश्न अहंकार को पोषित करने का एक निश्चित तरीका है, ना कि उसे मारने का। यदि आप अहंकार की तलाश करेंगे तो आप पाएंगे कि इसका अस्तित्व नहीं है। इसे नष्ट करने का यही तरीका है। अपने आप में जांच करें और स्पष्ट अहंकार और अज्ञानता गायब हो जाएगी। यह मैं कहाँ से उत्पन्न होता है, इसे अपने भीतर खोजें। यह फिर गायब हो जाता है। यह बुद्धि की खोज है। यदि पहला व्यक्ति मैं अस्तित्व में है तो दूसरा और तीसरे व्यक्ति आप और वह भी अस्तित्व में रहेंगे। मैं की प्रकृति के बारे में पूछताछ करने से मैं नष्ट हो जाता है। इसके साथ ही आप और वह भी नष्ट हो जाते हैं। परिणामी अवस्था जो पूर्ण अस्तित्व के रूप में चमकती है, वह व्यक्ति की अपनी प्राकृतिक अवस्था आत्मा है। अहम वृत्ति मैं विचार टूट गया है। द्वितीय का प्रकाश अखंड निरंतर है। विचार शांत होने के बाद प्रकाश चमकता है। मैं स्वरूप की जीवात्मा ही अहंकार है। आत्मा को जो कि बुद्धि चित्त स्वरूप है, उसमें मैं का कोई भाव नहीं। न ही असंवेदनशील शरीर में मैं की भावना होती है। बुद्धिमान और असंवेदनशील के बीच एक भ्रामक अहंकार की रहस्यमय उपस्थिति, जो इन सभी परेशानियों का मूल कारण है। किसी भी माध्यम से इसके नष्ट होने पर जो वास्तव में मौजूद है वह वैसा ही दिखाई देगा, इसी को मुक्ति कहते हैं। जिस प्रकार जो व्यक्ति कचरा फेंकना चाहता है उसे उसका विश्लेषण करने और यह देखने की कोई आवश्यकता नहीं है कि यह क्या है, उसी प्रकार जो व्यक्ति स्वयं को जानना चाहता है उसे श्रेणियों की संख्या गिनने या उनकी विशेषताओं के बारे में पूछताछ करने की कोई आवश्यकता नहीं है। उसे जो करना है वह उन श्रेणियों को पूरी तरह से अस्वीकार करना है जो स्वयं को छुपाती है। संसार को स्वप्न के समान समझना चाहिए। ना मात्र का मामला, जो कि पहला मामला है, प्रकट होता है या नहीं। जिन वाक्यों में अन्य मामले आते हैं उनका आधार पहला मामला होता है। इसी तरह हृदय में प्रकट होने वाले सभी विचारों का आधार अहंकार होता है, जो कि पहली मानसिक स्थिति में है। मैं शरीर हूँ के रूप की अनुभूति, इस प्रकार यह अहंकार का उदय है, जो अन्य सभी विचारों के उदय का कारण और स्रोत है। इसलिए यदि अहंकार रूपी आत्मदम, जो शरीर संसार के मायावी वृक्ष की जड़ है, नष्ट हो जाता है, तो अन्य सभी विचार एक कुड़े हुए पेड़ की तरह पूरी तरह नष्ट हो जाते हैं। हम सदैव सुषुप्ति में हैं। जागृत में इसके प्रति जागरूक होना ही समाधि है। सुषुप्ति में अधिक समय तक नहीं रहा जा सकता, क्योंकि उसका अहंकार उसे इससे बाहर ढकेलता है। यद्यपि ज्ञानी ने अहंकार को नष्ट कर दिया, फिर भी वह प्रारब्ध के कारण बार-बार उठता रहता है। ज्ञानी और अंजनी के लिए अहंकार उभरता है, लेकिन इस अंतर के साथ जबकि ज्ञानी अपने लक्ष्य को हमेशा स्रोत पर स्थिर रखते हुए पारलौकिक अनुभव का आनंद लेता है। अन्य इसे पूरी तरह से अनभिज्ञ है। पहला हानिकारक नहीं है, यह जली हुई रस्सी की तरह अपने सामान्य स्व का मात्र कंकाल है। लगातार अपना ध्यान स्रोत हृदय पर केंद्रित रखने से अहंकार समुद्र में गिरी हुई नमक की गुड़िया की तरह उसमें विलीन हो जाता है।